हम ध्यान करना चाहते हैं और इसी चाहने में एक बड़ी भूल हो जाती है, और वो ये है, ध्यान किया ही नहीं जा सकता। ये तुम्हारा चाहना कम ज्ञान के कारण है, क्योंकि जिन्होंने ध्यान को जाना उन्होंने किया नहीं था। ज़्यादातर लोगों को ध्यान के होने और करने में अंतर नहीं पता, जो बड़ी दुखद बात है। तो बुद्ध की प्रतिमा को देखकर हर कोई पाँच या दस मिनट बैठना शुरू कर देता है। हालांकि बैठने में कोई बुराई नहीं, लेकिन ये चाहत मैं ध्यान करूंगा, ये गलत है। तो इसका उल्टा होने लगता है। बाकी का समय तो ठीक, इन्हीं पाँच दस मिनट के अंदर अनेकों विचार वासनाएं उठ खड़ी होती हैं, बैठना मुश्किल कर देती हैं। तुम्हें नहीं लगता ये किसी बात का संकेत है कि बाकी का जीवन अस्त व्यस्त पड़ा है? तभी तो इन पाँच दस मिनट में विशाल रूप धारण कर लेता है। या ऐसा भी कोई ध्यान होता है, पाँच दस मिनट के लिए शांति और बाकी का समय तनाव? तो कहीं गलती हुई है समझने में। मैंने तुम्हें जिक्र किया था अपना, दो हज़ार दस से मैं ध्यान करने की कोशिश कर रहा था, कुछ गलत प्रैक्टिसेस भी की, लेकिन अंतिम परिणाम ये हाथ लगा, ध्यान किया ही नहीं जा सकता। इस सत्य को समझने के बाद होना शुरू हुआ। तो ऐसी कुछ बातें तुम्हारे सामने रखूंगा ताकि तुम्हारी भी मदद हो सके। तो मेरा आज यही उद्देश्य है तुम्हें समझाना कि ध्यान क्यों नहीं किया जा सकता और ऐसा क्या नहीं तुम जानते जो तुम्हें जानना चाहिए। तो हम जानेंगे माया क्या है, मन क्या है, वासनाओं से ऊपर उठ जाना क्या है। तो मैं चाहूंगा तुम इस वीडियो को बड़े सब्र से देखो, क्योंकि मैं बात ही ऐसी कर रहा हूँ। तुम चाहते हो ध्यान करना, लेकिन मैं कह रहा हूँ ध्यान किया ही नहीं जा सकता। तो बड़े सब्र की ज़रूरत है। व्यक्ति सुबह उठता है, किसी के ज़रा से कुछ कह देने भर से उसके मन की अवस्थाएं बदल जाती हैं। अब वो चिंता में है, परेशानी में है, वो अपने मन को कहीं और लगाता है, सोशल मीडिया या किसी और से बात करने लग जाता है। अब यहाँ पे तीन बातें हुई। पहला तो वो उस अवस्था का सामना नहीं कर पाया। दूसरा, जिस दूसरी जगह उसने मन लगाया है वहां से जो आनंद प्राप्त होगा वो ज्यादा समय तक नहीं टिकेगा, क्योंकि मन का काम है बदलना, तो अवस्थाएं बदलती रहती हैं। तीसरा, इन दोनों ही अवस्थाओं में व्यक्ति बेहोश है। तो जब कोई ऐसा व्यक्ति ध्यान करने के लिए बैठेगा तो क्या होगा? उसी वक्त जीवन ज्यादा प्रभावशाली रूप से नहीं उठ के आएगा। चलिए अभी तुमसे एक सवाल पूछ लेता हूँ, क्या तुम अपनी जीवन को बदलना नहीं चाहते? तुम्हारा जवाब होगा हाँ। अब अपने आप से एक और सवाल करें, ये जो मन हाँ बोल रहा है अभी, फिर ऐसा क्या हो जाता है कि ये बदल जाता है? क्यों बदल जाता है? अब इसका जवाब इतना आसान नहीं है। हमें मन और उसकी माया को समझना पड़ेगा। तुमने कभी प्यास को काट कर उसे ध्यान से देखा है? ठीक ऐसी ही परतें हैं मन के अंदर जो तुम्हारे सोचने समझने की शक्ति को कमजोर करती हैं, तुम्हें सही फैसला लेने से रोक देती हैं, मूर्छित कर देती हैं, बेहोश कर देती हैं। तो इन परतों को समझते हैं। zen yoga दिमाग को चार हिस्सों में बांट के समझाती है। पहला हिस्सा इतना महत्वपूर्ण है और यही हिस्सा महत्वपूर्ण होने के बावजूद भी व्यक्ति को माया भी, भी उलझा के रखता है, हालांकि सीढ़ी बन सकता है ध्यान की ओर। आज मैं एक बार फिर से तुम्हें हर एक चीज गहराई से समझाऊंगा। जब हम एक फूल को देखते हैं, उसके साथ ही में एक प्लास्टिक का फूल भी पड़ा है। अब हमारी आंख इन दोनों फूल को ऐसे देखती है जैसे मोबाइल का कैमरा फोटो खींचता है। हमारी आंख के लिए और मोबाइल के कैमरे के लिए ये दोनों में कोई अंतर नहीं है। जब ये आंखों देखी चीज दिमाग में जाती है तो ये विचार का रूप लेती है। तो व्यक्ति को समझ में आता है एक प्लास्टिक का फूल है और दूसरा असली फूल है। क्या खूबी है हमारे अंदर परखने की, और इसमें मदद किसने की? हमारे मन ने। क्योंकि ये तस्वीरों का इकट्ठा होना ही तो मन है। मन कुछ ऐसी चीज नहीं है कि तुम उसे छू सको। जब विचार होते हैं मन का तभी एहसास होता है कि वो है, वरना मन जैसा कुछ नहीं है। अब मन का काम ही यही है, तुम्हें विचारों को दिखाना, ताकि तुम्हें इस जीवन के प्रति समझ आ सके पांच ज्ञान इंद्रियों की मदद से। मुश्किल तब पैदा होती है जब तुम इसी हिस्से को इस्तेमाल में लेते हो ध्यान करने के लिए, जबकि ये हिस्सा बना ही नहीं है ध्यान के लिए, क्योंकि इसका काम ही यही है बदलते रहना। क्योंकि साठ हजार विचार साठ तरह के बदलाव, तो ये हिस्सा किसी एक चीज पे स्थिर नहीं रह सकता। अब तुम खुद सोचो, जिस हिस्से का काम प्रतिपल बदलना है वो किसी एक रूप में स्थिर कैसे होकर रह सकता है, जो ध्यान में होता है अक्सर।
अब इन विचारों को मन बनाता तो है, लेकिन इनको कंट्रोल करने के लिए, वश में करने के लिए और भी बहुत सी कुछ चीज़ें हैं। जैसे दिमाग के चार हिस्से मैंने कहा, पहले हिस्से में चार तरह के केंद्र हैं, यानी ऊर्जा के सेंटर्स। पहला है intellect, यानी बुद्धि, विवेक, गहरी समझ। जैसे मैंने उदाहरण दी थी, प्लास्टिक के फूल में और असल फूल में क्या फ़र्क है, इसकी इतनी स्पष्टता से समझ हो पाना, ये इसी केंद्र की खूबी है। ये जो मैंने अभी एक छोटी सी उदाहरण की बात की, लेकिन अगर हर एक पहलू की ऐसे ही स्पष्टता समझ में आती जाए तो व्यक्ति सही सही ज्ञान तक पहुंच सकता है। अब जरा सोचिए, एक जागा हुआ व्यक्ति, गौतम बुद्धा या कोई और, किस हद तक की समझ रखते होंगे जीवन के हर पहलू की। लेकिन एक साधारण व्यक्ति के साथ ऐसा होता है, उसे पता है, बुद्धि कई बार ये भी बताती है कि ये चीज़ गलत है। उदाहरण के लिए धूम्रपान लिखा है, सभी लोग कहते भी है हानिकारक है, फिर भी व्यक्ति करता है। बुद्धि अपना काम करके देती है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं इतनी स्पष्ट नहीं है, क्योंकि व्यक्ति की बुद्धि बुद्ध की तरह हो सकती है, लेकिन इस बुद्धि की क्षमता को कमजोर करते हैं दो आगे के केंद्र, और वो है emotions यानी भावनाएं। पहले हिस्से का ये दूसरा केंद्र है जो बेहद संवेदनशील है और कहीं ज्यादा प्रभावशाली है। व्यक्ति अगर जीवन के बेहद ही गहन पहलू पे सोच विचार कर रहा हो तो ये केंद्र उस सोच विचार से परे करके अपनी ओर ध्यान आकर्षित करने का सामर्थ्य रखता है और व्यक्ति को एक बड़ा बदलाव या कोई फैसला लेने से भी रोक देता है, या फिर कुछ गलत फैसले लेने में भी मदद करता है। जैसे कुछ माँ-बाप अपने बच्चों की गलतियों पे पर्दा डाल देते हैं, नज़रअंदाज कर देते हैं मोह के कारण, या फिर महाभारत के युद्ध के होने का एक ये भी कारण था, दुर्योधन के पिता का उसके प्रति हद से ज्यादा मोह। शायद कुछ व्यक्ति इसे प्रेम समझते हो, लेकिन ये मोह है। या कुछ लोग, पड़ोसी ने गाड़ी खरीद ली है, मैं पीछे ना रह जाऊं तो मैं उससे भी बड़ी गाड़ी खरीद लेता हूं और अपने घर के सामने खड़ी कर देता हूं, हालांकि जरूरत कोई नहीं थी। ऐसा व्यक्ति बिना मतलब कर्जे में डूब जाता है। व्यक्ति जब भी भावनाओं में बहकर कोई फैसला लेता है, अक्सर उन्हीं फैसलों पर बाद में पछताना पड़ता है, क्योंकि जिस वक्त भावनाओं के कारण व्यक्ति ये फैसला ले रहा था, उस वक्त किसी भी चीज के प्रति स्पष्ट ज्ञान प्राप्त कर लेने वाली बुद्धि भावनाओं के केंद्र द्वारा बेहोश कर दी गई थी। वो फैसला बेहोशी में मोह के कारण लिया गया, जिसे योग कहता है rajas गुण। तो जरा सोचिए, ध्यान करते समय क्या भावनाएं फिर से नहीं खड़ा हो जाएंगी?
अब यहाँ पे एक और बात ध्यान में रखना, मैं भावनाओं को मार देने की बात नहीं कर रहा। जैसे प्रेम एक बड़ी भावना है, क्योंकि मोह के कारण सामने वाले का नुकसान हो जाता है, लेकिन खुद को संतुष्टि मिलती है। प्रेम में किसी का भी नुकसान नहीं होता। बुद्ध का या कुछ ऐसे लोगों का जो कभी जागे थे, उनका सबके लिए निस्वार्थ प्रेम ही तो था, तभी वो इस दुनिया को बहुत कुछ देकर गए। तीसरा केंद्र जो भावनाओं से भी ज्यादा प्रभावशाली है, यानी सेंसो वाइटैलिटी, जो सेक्स से भी जुड़ा है, जो भी अज्ञात गतिविधियां होती हैं वो इसी केंद्र के कारण होती हैं। जैसे एक माचिस की तीली पूरे जंगल को जला सकती है, उसी तरह एक स्पर्श काफी है, एक महक काफी है, ये भी कुछ ज्यादा ही है, बल्कि एक विचार काफी है और कामवासना उठ खड़ी होती है। फिर बुद्धि लाख कहे प्लास्टिक का फूल और वास्तविक फूल में अंतर है, लेकिन उस समय कामुक व्यक्ति के लिए कामवासना जो सत्य कहेगी वही सत्य होगा। फिर प्रेमी चाहे दिन को रात क्यों न कहे। ब्रह्मचर्य के बारे में मैंने एक बात सुनी, एडवाइस दी जाती है कि अपने से बड़ी स्त्री को माता मानो, अपने से छोटी स्त्री को बहन मानो। एडवाइस बेहद अच्छी है, सुनने में भी निभाने में भी, लेकिन जैसे ही कामवासना उठ खड़ी होती है, सबसे पहले इसी एडवाइस को बाहर फेंकती है और अंदर की मूल प्रकृति इसे इनकार कर देती है। व्यक्ति जितनी भी मोटिवेशन के जरिए ऐसा कुछ दिमाग में व्यवस्था खड़ी करता है, कामवासना उसे उखाड़ फेंकती है, मानो जैसे कमजोर दीवार वाली छत गिर जाए, क्योंकि कामवासना उन गहराइयों से आती है जहां तक ये मोटिवेशन पहुंच नहीं पाती। क्योंकि मोटिवेशन तो मन का खेल है, मन समझता है हिंदी और इंग्लिश भाषा, कामवासना को तो एक ही भाषा समझ में आती है, मैं जाग चुकी हूँ, तृप्ति चाहिए। ब्रह्मचर्य में अगर वीर्य को बचाना कहा गया है, उसके लिए उदाहरण के लिए अगर दस बातें कही गई हैं तो उन दस में से वीर्य को बचाना एक बात है, बाकी की नौ बातें मदद करती हैं वीर्य को बचाने में, और जो जरूरी है। जितनी भी वासनाएं इस केंद्र से आती हैं, इस केंद्र को योग tamas कहता है। कामवासना को खत्म नहीं किया जा सकता, क्योंकि वही तो ब्रह्मचर्य है, लेकिन उसे बदला जा सकता है सही ज्ञान और समझ से। चौथा केंद्र शरीर से जुड़ा है। ये केंद्र ऐसे काम करता है, पहले के जो तीन केंद्र हैं, intellect, emotions और सेक्स, इन तीनों में से जिस भी केंद्र की शक्ति ज़्यादा प्रभावशाली होगी, ये उससे सहमत हो जाएगा। अगर भावनाएं ज़्यादा प्रभावशाली हैं किसी चीज़ को लेकर, तो पैर खुद ब खुद उस चीज़ को खरीदने की ओर बढ़ेंगे। लेकिन ध्यान में रहे, इसी शक्ति को सही कार्यों में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर भावनाएं बुद्धि के साथ मिलकर काम करें तो सारे फैसले स्थिरता से भी लिए जा सकते हैं। अगर कामवासना प्रभावशाली है तो शरीर में जो सेक्स केंद्र है, हाथ उसकी ओर बढ़ने लगते हैं। तो अब जरा तुम सोचो, दिमाग का पहला हिस्सा जिसमें ये चार केंद्र हैं, ये सर से लेकर पैर तक व्यक्ति को प्रभावित करता है। बिना इसका विकास किए ध्यान कैसे उतर सकता है? लेकिन ये हिस्सा इतना अद्भुत भी हो सकता है, जैसा कभी बुद्ध का था, हानि भी पहुंचा सकता है, जैसा कि साधारण व्यक्ति दुखों से जूझता है। भावनाओं और वासनाओं का काम ही है व्यक्ति को माया में उलझाए रखने का। तो व्यक्ति पाँच दस मिनट आंखें बंद करके बैठते हुए ये कैसे भूल सकता है? ये पाँच दस मिनट उन चौबीस घंटों में नहीं आते। तो अध्यात्म पाँच या दस मिनट का खेल नहीं है, इसे गांठ बांध लीजिए। जब मन के इस पहले हिस्से का विकास पूर्ण रूप से हो जाता है, विकास से मेरा मतलब है जब व्यक्ति भावनाओं और कामवासना पे काम करके मन की स्थिरता हासिल कर लेता है, तो ध्यान तुम्हें खुद चुनता है, खुद उतर आता है, सब अपने आप होता है, तुम्हें करना नहीं पड़ता। फिर पाँच या दस मिनट की बात नहीं रह जाती, क्योंकि बादलों ने सूर्य को ढक दिया है। इसका मतलब ये नहीं कि सूर्य का अस्तित्व ही नहीं है। वासनाओं ने, बेहोशी ने तुम्हारे अंदर जो है उसे जो ढक रखा है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो मौजूद नहीं है। जब ये बादल मिट जाते हैं तो अंदर से खुद निखर के आता है, तो फिर पाँच या दस मिनट बैठने की बात ही नहीं रह जाती, क्योंकि ऐसा भी कोई ध्यान है जो खड़े हो जाने पे टूट जाएगा। लेकिन फिर वो ध्यान नहीं, भ्रम हो सकता है। दिमाग के इस पहले हिस्से पे काम करना ठीक वैसा है जैसे एक यात्रा करना, ताकि तुम मंजिल के अधिकारी हो सको। हालांकि अभी भी हो, कुछ लोगों को इतनी यात्रा करने की भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर बेहोशी ज़्यादा गहरी है तो करनी पड़ेगी। जब पहले हिस्से का विकास हो जाता है, दूसरे हिस्से में व्यक्ति पहुंच जाता है। इसी हिस्से में सही अर्थों में व्यक्ति ध्यान उसके जीवन में उतर सकता है, कंसंट्रेशन हो सकती है, या ऐसा भी ज्ञान प्राप्त हो सकता है जिसमें मन की सहायता नहीं लेनी पड़ती, बिना मन के ज्ञान की प्राप्ति हो जाती है, जैसे मैंने इंट्यूशन की बात की थी। फिर दिमाग का तीसरा हिस्सा जो है, जिसमें बहुत से मिस्टिकल एक्सपीरियंसेस हैं, हालांकि ऐसे अनुभव हैं जिन पे विश्वास नहीं हो सकता जिस व्यक्ति के पहले हिस्से का विकास नहीं हुआ है। चौथा हिस्सा है वो हिस्सा जो व्यक्ति का असल स्वरूप है, परम तत्व। तो मैंने बहुत से प्रयोग तुम्हें करवाए हैं, उन्हें करो, वो ज़रूरी है, क्योंकि पहले तो छोटा कदम लेना पड़ेगा ना, फिर बाकी के कदम लिए जा सकते हैं। तो चलिए इस ज्ञान को अपने जीवन में उपयोग में लाइए। दिमाग के किसी कोने में संभाल के मत रख लेना, क्योंकि बूढ़े होते होते भूल जाओगे एक दिन। और अंत में एक और बात, बुद्ध की मूर्ति को देखकर तुम भ्रम में मत पड़ जाना। ध्यान है तो हर समय है, वरना तुम आंखें बंद कर पाँच या दस मिनट बैठने वाले प्रयोग को ध्यान कहते हो तो वो तुम्हारा भ्रम है, इससे ज्यादा कुछ नहीं।